गाइज वेलकम टू माय चैनल सो में टरूटकार डीडिंग और इस समय पर डियर गाइज आपके परसन आपके लिए क्या सोच रहे हैं उनके मन में आपको लेकर क्या कुछ चल रहा है टरू कार्ट में देखेंगे सो गाइज चल को लाइक सेस्क्राइब कर लीजे बैल ऐकन को भी प्रेस कर लेजगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए और जनरल कलेक्टिव टाइमलस रीटिंग है तो सभी लोग देख सकते हैं अग्या नर्जीज है आपकी परसन की चले चेक करेंगे तो आप अपने परसन का नेम लेकर देखिए गाए रीटिंग अगर आप नेम लेकर देखेंगे न इस रीटिंग को बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा and comment section में जरूर बताएगा कितना resonate करते हो आप मेरी टारो काड़ीटे को and चले चेक करेंगे energies इस समय की आपके person की प्यार की कि वो आपके लिए क्या feel कर रहे हैं क्या महसूस कर रहे हैं क्या चल रहा है उनके दिल में दिमाग में आपको लेकर सो काड़ सफल कर लिए हैं मैंने मन नहीं कर रहा है पते नहीं के लग रहे हैं कि और थोड़ा सफल करें चले मुझे कर लेने दीजेगा तब तक मैं दुआ मांग लेती हूँ उनिवर्स से प्रात्ना कर लेती हूँ कि जो भी लोग मुझे सस्क्राइब करते हैं मेरे सस्क्राइबर्स यूनिवर्स प्लीज उनका खयाल रखे उनका रियूनियन हो जाए उनके परसन वापस आ उनकी लाइफ में सो भाई सस्क्राइबर व्यूवर्स लाइक शेयर कमेंट्स जो भी लोग हैं सब के लिए ओ माई गॉड यहां पर तो कल रात आपके परसन आपको कॉल मैसिस करना चाहते थे भाई रात भर सोए नहीं है आपके परसन तो कल यस्टरड़ नाइट की अनर्डीज दिख रही है मुझे यहां पर कल रात नहीं सोए है आपके परसन मेल है या फीमेल है कोई भी है कोई भी रिष्टा है इनके साथ को कोई भी फैमिली फ्रेंड्स कोई भी हो सकते हैं यह सक्स लेकिन इनके और आपके बीच में नो कॉंटक्ट इस्थिति अगर है तो भी देखना आज की रीडिंग को क्योंकि नो कॉंटक्ट वालों की ही रजीज आ रही है कल रात नहीं सोई हैं पूरी रात जागें पूरी रा किया है आपको और काल भी कई बार रात के बल्की बार से लेकर में टायम में बता देते हूं रात में बारा से लेकर करीब शाड़त तीन बजह तक यह कई बार इन्होंने आपको कॉल करने के बारे में सोचें कि लग कॉल कर लो कॉल कर लो फिर ये रुक गए बहुत जादा कल उल्जन थी परेशान थे mentally बहुत stress ले रहे थे और इनकी feelings बहुत ज़्यदा loving दिख रही है caring दिख रही है बट ये किसी बात को लेकर ना बहुत ज़्यदा परेशान दिख रहे हैं night of cups यहां पर यह कह रहा है और यहां पर लाइफ में लॉटना चाहता है यहां पर long distance relationship को बता रहे हूं दूसी चीज़ में यहां पर यह भी कह रही थी कि इन person ने आपको प्यार तो बहुत किया लेकिन कदर नहीं किया आपकी मुझे इन person की यह चीज़ दिख रही है अब इन्हें अपनी गलतियों पर बस तावा हो रहा है इन person ने न मतलब आपको बहुत ज़्यादा मतलब कहता है कि heart करना on off on off करते रहना कभी मन हुआ अपने हिसाब से बात कर ली अपने हिसाब से बात कर ली फिर नहीं करी मतलब आप emotionally बहुत हो इस इंसान से मतलब छोटे-छोटे बातों पर ना गुसा हो जाना चोटे-छोटे बातों पर अपना मतलब जैसे like attitude बहुत ज़्यादा दिखाना अपनी value आपको बार बार दिखाना नाराज बार-बार हो जाना और कहीं कहीं मुझे क्या दिख रहा है ना है इसकी जो आपके person है ना बहुत जड़ी है बहुत ज़न ज़िद्धी जिसके पज़से सब्सक्री से परइशान हो ने लेकिन लेकिन आपने न इन परसन से आपका और इनका अब एटेच्मेंट है अब यह दिल का रिष्टा है तो जिद्धी हो चाहें गुस्सा हो लेकिन तो आपके अपने या वह वह भी उनके साथ यह तो लुग कड़ंट की तो यह पर काईश की देख रही है पता नहीं किसकी अनर्जी आ रहे हैं यहां पर देख रहूं कि आप तो उन्हों के भी बेच में लांग डिस्टेंस रेलेशनसिप भी है कहीं कहीं लिख रहा है कि कहीं कहीं मुझे ये भी दिख रहा है कि आप अपने मतलब एक ही प्लेस पर हो आप है ना बट इस समय नो कॉंटेक्ट है किसी बात को लिकर नाराज हो गए है को थर्ड पार्टी भी है जो बहुत जादा ना इनको मतलब बार-बार अपनी प्रेजेंट आप लेवल दिखाती है या फर बाबर कॉं मिसंडरस्टेंडिंग मेरे को दिख रहे है कि मिसंडरस्टेंडिंग बहुत जादा हो गई है तो यह सिच्वेशन भी मुझे यहां पर आप लोगों के बेश में दिख बट देखो मिसंडरस्टेंडिंग तो हो गई है और यह परशान भी बहुत हो करते हो मतलब कहीं है इन से मेरे को जाएगा हाँ दूसरे ना मिस गायड बहुत जल्दी हो जाते हैं जैसे किसी ने कुछ कह दिया तो बतलब एक अजीब सा वहेवियर आपको इनका देखने का मिल रहा होगा कभी इसी आपके लिए बहुत ज़्दा चिंता फिकर दिखती है इतनी ज़्दा फिकर कभी तो बहुत अच्छी से बात करेंगे कभी बिल्कुल ऐसे बात करेंगे जैसे कि लगते ही नहीं कि इनको आपसे मतलब है अपने मूड के साबसे मूड भी बार बार स्विंग होना यह चीज़े भी हो रही है तो अभी तो मेरे को लग रहा है कि ना आपके परसन को देख करना पर प्यार बहुत करते हैं देखो यह जो अनर्जी जारी ना यह बहुत लवेंग है जो कि हमें यह बता रही है कि हां भाई बहुत दूरियां हो गए हैं बहुत मिसंडरस्टेंडिंग हो गए बहुत जगड़े हो पर आप और यह attachment इतना ज़ादा है कि इतनी दूर होन देख रही हो क्योंकि फीलिंग्स बहुत जादा अभी देखो आपके परसन कल रात पूरी रात ये जो सिच्वेशन हुई ना उसके हिसाब से ना कल मिस कर रहते हैं बहुत है ना मुझे तो ही लगता कि यह सुए है अगर सुए होंगे तो पका आपका ही ड्रिम्स आया होगा अगर सुए होंगे तो काफी तो थकान भी लगरी इनकी अनर्जिस को देख कर बहुत ज़्यादा परिशान है और बहुत ज़्यादा मतलब आपको लेकर फिलिंग्स अगरे देख लव का कार्ड है तो मैं क्या बोलो मुझे समझ नहीं आता इस लव के कार्ड को देख कर मैं क्या बोलो क्योंकि इतनी जादा लविंग एनर्जी जैना जिसको मैं बोली नहीं सकती मतलब अब आप यह सोचो कि यह परसन किसकी परसन है चो इतना दिल से प्यार करते हैं बट आप दोनों के बीच में इतना प्यार होने के बाद भी है ना मैं बहुत पड़ा समझते हो इ यह मतलब यह आता ही जब यह मोस्तली जब बहुत जादा कहीं नहीं तो प्यार है बहुत लब है एक दूसरे के बिना रहे भी नहीं सकते हो साथ में आते हो तो लड़ाया होने लगती और ऐसा कुछी टाइम से हो रहा होगा पहले तो सब कुछ ठीक था मतलब कर टोटल 6 महीने से प्रॉब्लम्स जादा बढ़ रही होंगी काड के साब से अगर देखे ने तो पिछले 6 महीने साना ओना फॉन आफ सुच्वेशन डिस्ट्रवेंस आर्गुमेंट्स होना मिसंडरस्टेंडिंग होना मिसंडरस्टेंडिंग तो इतनी जादा होई है आपके रिलेशनसिप चलए है ठीक है आज दूर करते हैं तो उल्ता हो जाता है जब कि आपको कोई ऐसा वह Such a में भी लडाइंगे ईन्प कोई वह नहीं मोटिव कि आज हम बात करेंगे तो जगडेंगे हीनी नहीं ऐसा कुछ नहीं आप नॉर्मल बात करते हैं प्यार भरी बाधा कर तो लेकिन फिर भी सब चीज हो जाती है हैं ऐसा क्यों हो रहा है थे इसा हो क्योima अगर आपके रिष्ट канале भी एस हो रहा है क्यों क्यों कि लेकमकर रात यह बेच और आप लेकर और यह प्यार इसको देखकर तो मैं कहीं नहीं सकते हूं कि प्रसन प्यार नहीं करता है इसकी फीलिंग नहीं है बहुत लविंग फीलिंग से लेकिन जगड़े आर्गुमेंट्स अभी देखो प्रसन के बिज़े से गलत फेमिया हो गई है या फिर कोई बहुत जाता है इन्हें अपनी प्रिजेंटेशन अबलेबल दे रहा है हार टाइम इन्हें कॉल मैसेजिस कर करके अपने करीब करने की कोशिस कर रहा है तो यह सुच्वेशन होगी लेकिन यह जो परसन है नहीं समय इतना mentally stress इनको यह इसलिए ले रहे हैं क्योंकि यह सांथ है चुप है मतलब बोल नहीं रहे हैं कुछ भी बोल नहीं रहे हैं और यह आप से लिकरते हैं love इनकी feelings आपके साथ भावना है जोड़ी यह पिछले काफी दिनों से आप दिनों के बीच में डिस्ट्रवेंस हो रहा हैं आपको लेकर इतना time से बात नहीं किये तो feelings भी loving हो रही है दूसरा अचानक से छोड़कर चले गए move on कर लिया ब्लॉक कर दिया तो इस बात को भी लेकर परिशान है थर्ड परसन भी है यहां पर मिरे को दिख रहा है family भी हो सकती है कोई और person भी हो सकता है जो बहुत नहीं इनका feelings तो सिर्फ आप से ही दिख रहा है क्योंकि silence energies आ रही ना और misunderstanding तो मैं वहीं चीज़ मैं देख रहे मिसंडरस्टेंडिंग तो बहुत ज्यादा हो रही है तो यह misunderstanding भी थर्ड परसन की बज़े से ही गाइस मेरे को यहां पर आती दिख रही है and the lovers का card यहां पर इस आपके साथ बहुत ज़्यादा मिस्वेब करते तो इस चीज़ का भी आज उनको फिल हो रहा है कि मैंने पतलब इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा जिखाई यह बहुत ज़्यादा गुसा दिखाया है ना online होते हुए भी आप से बात नहीं की अपने mood के साब से बात करना तो यह सारी चीज़ें भी दिख रही हैं और अब परिशान हो रहे हैं अब परिशानी में आप यादा आ रहे हो इनको को कि यह बहुत ज़्यादा परिशान दिख रहे हैं तो यहां पर राशियां जो दिखनी बता देती हुमें तो यहां पर राशियां दिख रही है एक्क कल रात मतलब काफी ज़दा मेरे को बहुत ज़दा परिशान दिख रहे हैं कल रात में कई बार ऐसा हुआ है कि इन्होंने आपको मैसेज करने के बारे में हो सकते कि कहीं कहीं किया भी हो अगर किया हो तो प्लीज बताएगा मुझे और अगर किया होगा ना तो कहीं ना कहीं शौक्ट हो गई होगे डेफिनेटल क्योंकि इनकी एनर्जीज ही ऐसे आरही है मतलब बहुत ज़्यादा उल्जन बरी स्ट्रेस बहुत हो गया माइंड बहुत स्विंग हो रहा है मोड़ना बहुत स्विंग हो रहा है इनका तो अभी देखो यहाँ पर मिस्स कर रहे हैं अपॉन्मेंट ले सकते हैं नम्बर है 95401-19650 जिरह सिर्फ इसी नमबर पर मैसेज कर के अपॉन्मेंट ले वाटशाइप पर और इस्टागराम पर और पेस्बुक पर मैं नहीं हूँ तो वहाँ पर ना ले अपोइटमेंट केवले सी निम्बर पर बात करें मैसेज करें और ली एंड टेक केर बाई बाई बाई